प्रशुडेंट हम ने मल्टिपल डिफ्लेक्षिन व्सांद के बारे में स्टुडी किया अब इसका क्या-क्या यूज होता है यह भी मैं आपको बता दू कि डेलिलाइट में क्या-क्या रूता है फ्र्स यूजेज ऑफ डिस यूजेज अधॉजों आप मेल्टिपल डिफ्ले होता है like this यह आपके mega phones होते हैं और जब यहां पर sound produce होता है तो बार-बार reflect back होता है यहां पर this is like reflection होता है और देन बाहर की तरफ यहां से निकलता है साथी अगर यहां पर हम देखें स्टेलिष्कुब जो डॉक्टर यूज़ करते हैं यहां पर उनके अंदर भी क्या होता है multiple reflection होता है किस तरह से होता है यहां पर अगर मैं देखूं ये इसकी यहां पर बार बार reflection of the sound होता है इस तरह से और यह फिर क्या होता है कानु तक जो है यहां पर पहुंचता है यहां पर पहुंचता है और आपको यहां डॉक्टर को आवाज सुनाई देती है हाल भी जो सुनना चाहिए नेक्स इस कर्ट सीलिंग ओप अगर आप बात करें कर्ट सीलिंग ओप अडिटोरियों जो बनाई जाती है ताकि जहां पर्फॉर्मेंस हो यह पर्फॉर्मेंस के बाद मल यह आपको अलग अलग जगा लाइक तेस यहां पर आपको reflection के बाद भी जो किसी रिंच के आंडर हम सुन पाएंगे स्पाहें, तो किसी रिंच के अंदर हम सुन पाते हैं 50 बॉलायरंट क्या होती है, for the human being, human being ओडियों Amayu neut जोती हलिए केश्क का होती सुनेट इस कोड 20-kilph, 20,000 stone के बीच की दिस्क 20hz से लेकर 20,000 hz की पीच की वॉइस ही हम क्या सुन पाते हैं अगर इससे ज्याधा फ्रिक्वेंसी होगी इससे कम फ्रिक्वेंसी होगी तो हम नहीं सुन पाइंगे तो है हमारी ओडियावल नहीं जोती है लेकिन चिल्टरन की अगर बात करें छोटे बच् 20,000 Hz से भी ज्यादा एकी voice सुन पाते हैं तो यहां पर हम दो तरह के sound को बता सकते हैं First is infrasound and second is ultrasonic sound एक infrasonic sound, एक ultrasonic sound So sound waves with frequency less than 20 Hz ऐसे sound को infrasonic sound कहते हैं और जो sound wave frequency 20 Hz से ज्यादा की frequency से move करते हैं इन्हें हम क्या कहते हैं ultrasonic sound तो यह audible range थी इस तुड़ है झाल झाल